तो आगत है आज हम आपको मसाला सेंड्विच की रेसिवी बता रहे हैं विल्कुल रेस्टोरेंट में मसाला सेंड्विच कैसे बनाया जाता है कैसा उसका टेस्ट आता है वैसे टेस्ट आप घर पे ला सकते हो बड़ी आसान इसे मसाला सेंड्विच बना के बहुती आसान रे रेसिपी है मारे वीडियो का पंत तक देखना इसके बहुत सवारे सिक्रेट बताएंगे कैसे आप टेस्ट ला सकते हो तो चलू आईए कि तो चलू आईए ऐसा ही टेस्टी स्वाधिस्ट मसाला सेंडविच बनाने की रेसिपी स्टार्ट करते हैं करते हैं मसाला एट किया जाएगा अलू का दो ब्रेड प्रेम आलू का मसाला एट कर देंगे ऐसे टाइक से आप मसाला सेड़्विश बनाईए बहुती टेस्टी हमारा मसाला सेड़्विश बनेगा दूसरा ब्रेड इसके उपर रखेंगे और उसके उपर भी मसाला एट कर देंगे आलू का आलू का मसाला आप अपने नूसा रख सकते हो कम ज़ादा और तीसरे ब्रेड को उल्टा रख लेंगे कि ऐसितार सैंड्विज पूरी त immigration से पढ़ली की त्यार हु आए हम इसको अच्छे से strict करें गे कि स्टीक में अच्छे से यृट कर लेंगे संड्विश को रेक्र और धो में अच्य तरीकर से बनके त्यार हो जाएगा इस टाइब से हमारा सेंड्विच ब्राउन हो चुका है ब्राउन होने की बाद दोनों दरब अमूल का बटर लगाके अच्छे से फॉड़ाफों करेंगे तो सismo की вниз को एक घाल की और विद्राफ की सेंड्विच पे नालने के लिए तेंगे इस टाइप से हमारा सेंट्वीच बहुत ही तरीकिसे बन गहां बवा ऐंगी अगत Wonderful है, कि इस को चार भाग बच लेंगे कि इस टाइप से मारे अखसी तरीकिसे बन स्था पूदर का पूदर, बहुत ही अच्छा टेस्ट है इस लिए गिस है आप सेंट्वीच बनाईए मसाला सेंड़ीच बहुती रेस्टोरेंट जैसा टेस्ट आएगा हमारे वीडियो आपको चल लखता है लाइक शेर सब्सक्राइब करिए रोज हमारे नई नई वीडियो देखिए धन्यवाद